सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं GTL infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस कंपनी में अभी के टाइम लगातार दिन प्रतिदिन काफ़ी अच्छी अपर सर्किट नज़र आ रही है और फिलहाल दोस्तों तीन रुपये छब्बीस पैसे आज दोस्तों इस स्टॉक की जो है पिछले बावन सप्ताह की जो हाई प्राइस है वो भी आज नई ऐड हो चुकी है। तो फिलहाल ये स्टॉक अभी के टाइम दोस्तों ये चिल्लर पेनी स्टॉक के रूप में जो जाना जाता था वो आज एक मल्टीबैगर पेनी स्टॉक के रूप में जाना जा रहा है, क्योंकि कंपनी का जो रिटर्न निकल के आ रहा है वो एक छप्पर फाड़ रिटर्न देखने को नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में इस स्टॉक की जो वैल्यू है वो और ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आने वाली है, क्योंकि कंपनी के पास दोस्तों कहीं ना कहीं एक जो पॉजिटिव जो डेटा है, कहीं ना कहीं पॉजिटिव जो बिजनेस को लेकर जो प्रोसीडिंग है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा नज़र आ रही है, क्योंकि कंपनी के पास अभी के टाइम जो है बाईस प्लस सर्कलों के अंदर दोस्तों जो छब्बीस हज़ार से अधिक जो टावर हैं वो देखने को मिल रहे हैं और इसी के बदौलत कहीं ना कहीं दोस्तों कंपनी को जो प्रोजेक्ट मिलने की जो संभावनाएं है इस स्पेक्ट्रम ऑक्शन की जो नीलामी थी वो हो चुकी है। और कंपनी ने दोस्तों जो एयरटेल जो, जो टेलीकॉम कंपनी थी उसने सबसे बड़ी जो बोली थी वो लगाई है और स्पेक्ट्रम की जो डील थे वो उसने जीती है। फिलहाल अभी के टाइम कहीं ना कहीं जो है टेलीकॉम कंपनी में दोस्तों GTL Infra का जो नाम है वो कहीं ना कहीं काफ़ी अग्रणी माना जा रहा है, क्योंकि कंपनी में जो हाल ही के टाइम जो देखने को मिल रहा है कि म्यूचुअल फंड ने अपनी हिस्सेदारी एक बार फिर से बढ़ाई है, जिसमें कहीं ना कहीं दोस्तों जो है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी एलआईसी का जो हिस्सा है वो कहीं ना कहीं एक बार फिर से इंक्रीज होता हुआ नजर आया है। पर अभी के टाइम कंपनी को लगातार जो वैल्यू इंक्रीज हो रही है, क्योंकि कंपनी की जो बाइंग ऑर्डर है वो भी अच्छी खासी देखने को मिल रही है और लगातार कंपनी का जो रिटर्न ऑलरेडी दोस्तों छप्पर फाड़ देखने को मिल रहा है, क्योंकि कंपनी ने अभी तक जो है लास्ट वन मंथ में कंपनी का जो रिटर्न एक सौ सत्रह पॉइंट तैंतीस फीसदी तक जो देखने को मिल चुका है। लास्ट पाँच सेशन पर अगर हम चर्चा करें तो सत्ताईस पॉइंट चौंतीस फीसदी का रिटर्न रहेगा और लास्ट छः महीने की चर्चा की जाए तो एक सौ इकतालीस पॉइंट अड़तालीस फीसदी का एक पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग रिटर्न कंपनी ने पे आउट किया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस स्टॉक की जो वैल्यू है वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है और लगातार दोस्तों company S T A S M list की फर्स्ट स्टेज में भी देखने को नजर आ रही है। पर कंपनी ने दोस्तों रिजल्ट्स को लेकर जो बोर्ड मीटिंग की जो फाइनल अनाउंसमेंट है वो भी कर दी है और कंपनी की जो ट्रेडिंग विंडो है वो तीस जून को और एक जुलाई को दोस्तों क्लोज रहेगी, जो कंपनी के जो मैनेजमेंट के लिए और अधिकारियों के लिए। और कंपनी की जो बोर्ड मीटिंग की जो बैठक है उसके बाद ही दोस्तों कंपनी की जो ट्रेडिंग विंडो है वो चालू होने वाली है। तो कंपनी दोस्तों एक तीस मई और सॉरी तीस जुलाई और एक जून को दोस्तों जो कहीं ना कहीं जो है अभी के टाइम तीस जून और एक जुलाई के लिए जो ट्रेडिंग विंडो बंद रहने वाली है, तो उसमें दोस्तों ये फाइनल करने वाले कि रिजल्ट जो है कंपनी का क्वार्टर वन का कब तक आने वाला है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं दोस्तों एक शेयर होल्डर्स के लिए भी बढ़िया जानी जाएगी और क्योंकि डेटाबेस कंपनी का काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आने वाला है, क्योंकि लंबे टाइम से जो कंपनी ने जो लगातार गिरावट का जो सामना करना पड़ा, क्योंकि हम इस टाइम अगर देखते हैं तो इस लेवल से दो रुपये साठ पैसे तक जो प्राइस थी वो गिरती हुई नजर आई थी और काफ़ी वीक प्राइस हमें देखने को भी नजर आई थी। तो प्राइस में दोस्तों एक फेरबदल काफ़ी बढ़िया नजर आया है और कंपनी ने रिटर्न काफ़ी बढ़िया देने का जो कार्य है वो भी किया है। तो कंपनी के रिजल्ट्स की जो डेट है वो जल्द अनाउंसमेंट होने वाली है और कंपनी के जो रिजल्ट्स है वो भी जल्द आने वाले हैं। तो क्वार्टर वन का जो रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं इस बार थोड़ा पॉजिटिव नज़र आ सकता है, क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम जो तेज़ी भी देखने को मिल रही है तो दबा के वॉल्यूम भी इस कंपनी के अंदर उठाई जा रही है। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन और फिर से सेलेक्ट कर लेना। फिलहाल दोस्तों बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के मुताबिक अगर इस खबर की पुष्टि की जाए तो GTL Infra लिमिटेड में दोस्तों चार पॉइंट इकतालीस फीसदी की बढ़त आज के सेशन पर रही है और दोस्तों बीएसई दूरसंचार सूचकांक में एक पॉइंट इक्यावन फीसदी की जो बढ़त है वो भी कंपनी ने बना ली है। तो कंपनी इसका मतलब दोस्तों अभी के टाइम काफ़ी अच्छा ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है। पिछले एक महीने के अंदर एक सौ पंद्रह पॉइंट तैंतीस फीसदी की बढ़ोतरी रही है, जबकि बीएसई दूरसंचार सूचकांक में दोस्तों कंपनी का तेरह पॉइंट बयासी फीसदी और सेंसेक्स में छः पॉइंट इकहत्तर फीसदी की बढ़ोतरी कंपनी ने कर ली है। GTL Infra लिमिटेड ने आज दोस्तों चार पॉइंट इक्यासी बढ़त के साथ दोस्तों तीन रुपये सत्ताईस पैसे पर कारोबार कर रहा है और बीएसई दूरसंचारक ने दोस्तों जो है एक पॉइंट इक्यावन फीसदी बढ़कर अभी के टाइम जो अंकों पर पहुंच चुका है वो इकतीस सौ पैंसठ पॉइंट अठहत्तर पर पहुंच चुका है, जो पिछले एक महीने के सूचकांक में दोस्तों तेरह पॉइंट बयासी फीसदी की वृद्धि हुई है। और सूचकांक के अन्य घटकों के अवेटेबल अवेंटेल लिमिटेड ने दोस्तों जो है चार पॉइंट चौंसठ फीसदी की बढ़त की है। इंडस टावर में भी काफ़ी अच्छी बढ़त आई है और साथ ही साथ बेंचमार्क सेंसेक्स में दोस्तों चौबीस पॉइंट उनचालीस प्रतिशत की वृद्धि की तुलना में बीएसई दूरसंचार में दोस्तों कंपनी ने एक बढ़िया जो अग्रणी स्थान अपना बना लिया है GTL Infra ने। तो कंपनी में कहीं ना कहीं जो वैल्यू है वो भी बढ़ी है, क्योंकि अभी के टाइम बाइंग ऑर्डर काफ़ी अच्छा रहा है। क्योंकि दोस्तों आज के इंट्राडे में जो बाइंग ऑर्डर लगी है वो भी काफ़ी बड़ी रहेगी, जो तीन करोड़ नौ लाख तीस हज़ार सात सौ उनसठ शेयरों की रहने वाली है। और साथ ही साथ दोस्तों इंट्राडे की वॉल्यूम एक हज़ार सोलह लाख की रहने वाली है। इसका मतलब ये देखने को मिलता है कि कंपनी ने जो आज की डिलीवरी शेयर होल्डर्स ने उठाई, इस डिलीवरी में काफ़ी बढ़िया जो योगदान रहने वाला है। तो अठहत्तर पॉइंट बीस फीसदी की डिलीवरी उठाई है। तो टोटल कारोबार हुआ दोस्तों नौ करोड़ बासठ लाख पचास हज़ार छः सौ सोलह शेयर का, जिसमें से सात करोड़ बावन लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ इकसठ शेयर होल्डिंग पर रहे हैं। किसी भी टर्म पर जा सकते हैं, लॉन्ग टर्म मिड टर्म, वो शेयर होल्डर्स का डिसीजन होने वाला है। पर दोस्तों जिस प्रकार इस स्टॉक की तेजी नजर आ रही है उस प्रकार दोस्तों चिल्लर पैनी स्टॉक है तो रिस्क भी उतना ही तेजी से ज़्यादा होता हुआ नजर आने वाला है। तो दोस्तों स्टॉप लॉस कंटिन्यू।